This video is sponsored by Sarmaya.pk, Pakistan's only website where you can find all the information regarding Pakistan Stock Exchange and mutual funds. अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके लिए पाकिस्तान की टॉप थ्री ब्लू चिप कंपनीज़ के एनालिसिस लेके आया हूँ। ऐसी तीन कंपनीज जो मेरे ख्याल से, मेरे लिहाज से पाकिस्तान की टॉप थ्री ब्लू चिप कंपनीज़ हैं, जो डिस्पाइट जितने मर्ज़ी हालात ख़राब हो जाएँ, जो कंपनीज़ होती हैं even in the worst of times ये बहुत अच्छा परफॉर्म करती रहती हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाजमी लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले जो ब्लू चिप कंपनी है वो है कोलगेट पामोलिव पाकिस्तान लिमिटेड। अगर हम लोग इसका ओवरव्यू देख लें, इसके डीप एनालिसिस जो है मैंने किए हुए हैं, डीप फंडामेंटल एनालिसिस किए हुए हैं। जो कंपनी है फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है, बहुत अच्छी कंपनी है। और अगर इसकी 52 वीक की रेंज देखें, यानी कि पिछले एक साल की इसकी स्टॉक परफॉर्मेंस को देखें, तो ये जो है अभी काफ़ी सस्ती ट्रेड हो रही है। इस तरह से ट्रेड हो रही है क्योंकि जो कंपनी उसने बोनस शेयर अनाउंस किया है और जैसा आपको पता है कंपनी जितने परसेंट बोनस अनाउंस करती है उतने परसेंट जो शेयर प्राइस होती है वो रिड्यूस हो जाती है, कम हो जाती है। तो ये आपके सामने कंपनी का चार्ट है, जिसकी प्राइस है वो भी काफ़ी अफोर्डेबल है, यानी कि जो कंपनी फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। और उसके बाद भी जो है कंपनी भी काफ़ी अफोर्डेबल है। तो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए कोलगेट के अंदर investment करना चाहते हैं अगले दस, पंद्रह, बीस सालों के लिए, तो ये जो कंपनी है ये बहुत अच्छी है। अगर हम लोग इसकी रिसेंट क्वार्टरली रिपोर्ट जाके हम लोग पढ़ते हैं, इसकी जो है थर्ड क्वार्टर रिपोर्ट जो है जनवरी मार्च 2023, ठीक है, यानी कि जनवरी फरवरी मार्च इस साल के शुरू के तीन महीनों के अंदर कंपनी की कैसी परफॉर्मेंस रही है वो हम देखते हैं। तो अगर हम लोग नीचे आते हैं डायरेक्टर्स रिव्यू के अंदर, तो जो कंपनी का टर्नओवर है, यानी कि जो कंपनी का रेवेन्यू है उसके अंदर 45% इंक्रीज़ आया है। जो नेट टर्नओवर है उसमें 47% इंक्रीज़ आया है, ठीक है। ग्रॉस प्रॉफिट के अंदर भी 53% इंक्रीज़ आया है। जो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन है उसके अंदर भी 101 बेसिस पॉइंट का इंक्रीज़ आया है, यानी कि 1.01% का जो है कंपनी के ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन के अंदर इंक्रीज़ आया है। और अगर हम लोग इसका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखते हैं तो उसके अंदर भी 55% का जो है इंक्रीज़ आया है। ज़्यादातर ये जो इंक्रीज़ है मेरे लिहाज से इन्फ्लेशन की वजह से होगा, क्योंकि जो चीज़ पिछले साल सौ रुपये की मिल रही थी इस साल वो डेढ़ सौ रुपये की मिल रही है। तो ज़ाहिर सी बात है इन्फ्लेशन की वजह से जब कंपनी ने चीज़ें महंगी की होंगी तो उसके नतीजे के अंदर जो कंपनी का ये टर्नओवर है और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है ये भी ज़्यादा हो गया होगा। लेकिन नॉनदलेस ये एक अच्छी बात है कि चीज़ें महंगी होने के बावजूद जो कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो ज़्यादा हो रही है, यानी कि जो कोलगेट कंपनी है वो अपनी चीज़ें महंगी बेच रही है, लेकिन महंगी बिकने के बावजूद भी जो लोग हैं उसकी चीज़ें ख़रीद रहे हैं। इस जो इकोनॉमिक चैलेंजेस जो अभी पाकिस्तान को फेस हैं, यानी कि जो पाकिस्तान जिस इकोनॉमिक क्राइसिस से गुजरा है, बहुत ज़्यादा कंपनीज़ का जो रेवेन्यू है वो नीचे चला गया है, लेकिन नॉनदलेस ये जो कंपनी है ये अच्छा परफॉर्म करती आई है और आगे भी इंशाल्लाह अच्छा ही परफॉर्म करेगी। अगर हम लोग इसकी financial परफॉर्मेंस हाईलाइट्स को आगे देखें तो यहाँ लिखा हुआ है during the period during the period under review the company's business continue to face macro economic challenges, unprecedented inflation level and increase in sales tax rate and significant devaluation of the Pak rupee against the US dollar. वही जो हम खबरों में बातें सुनते हैं कि जो रुपया है वो डी वैल्यू हो रहा है, जो डॉलर है वो महंगा हो रहा है, जो इन्फ्लेशन है वो बढ़ रही है, शरह सूद के अंदर इजाफा हो रहा है, जो कंपनी उसने टैक्स रेट, जो गवर्नमेंट है उसने टैक्स रेट भी बढ़ा दिया है, लेकिन उसके बावजूद जो कंपनी है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करी है। बाद में उन्होंने फॉरेन रिजर्व का लिखा हुआ है कि जो कंपनी है उसको भी फॉरेन रिजर्व जो है काफ़ी बुरी तरह हिट करें, क्योंकि जो स्टेट बैंक है वो एल सीज ओपन नहीं कर रहा है, यानी कि जो बहुत इसेंशियल, जो बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं उसके लिए भी स्टेट बैंक जो एल सीज ओपन नहीं कर रहा। अगर हम लोग इस कंपनी की फ्यूचर आउटलुक को देखें तो इधर भी उन्होंने ये लिखा हुआ है कि पाकिस्तान के जो फॉरेन रिजर्व हैं वो सिर्फ जो है बमुश्किल एक महीने की इंपोर्ट के लिए काफ़ी हैं, ठीक है। जो हमारी डेट पेमेंट है वो भी हमने टाइम के ऊपर करनी है, ठीक है। External debt looming external debt repayments and a delay in the resumption of its loan program with the IMF, यानी कि जो आईएमएफ है वो हमें कर्ज़ा नहीं दे रहा, जो हमने कर्ज़े हैं उनकी अदायगी करनी है, हमारे पास पैसे नहीं है। तो ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं ये काफ़ी ज़्यादा जो है मुल्क को हिट कर सकती हैं। ऑब्वियसली जब मुल्क हिट होगा तो ये जो कंपनी है ये भी हिट होगी। यहाँ पे लिखा हुआ है the company may face production shortages and supply chain supply chain disruption if this situation continues for a few more months, यानी कि अभी तो कंपनी ठीक से काम कर रही है, लेकिन जो इंपोर्ट पे रिस्ट्रिक्शंस लगी हुई हैं यही अगर चलती रहीं तो आगे जाकर जो कंपनी है वो काफ़ी बुरी तरह अफेक्ट हो सकती है। अब ये जो टाइम है सिर्फ पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा मुल्क जैसे श्रीलंका डिफ़ॉल्ट हो गया है, पूरे दुनिया के हालात इस तरह के हैं, तो इस वक्त पाकिस्तान को जो वर्ल्ड सपोर्ट है उसकी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है, यानी कि जो हमारे जो लोन्स हैं वो रोल ओवर करने की ज़रूरत है। आईएमएफ को चाहिए कि जल्द अज़ जल्द हमें जो है कर्ज़ा दें, ठीक है। और पाकिस्तान को अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ाने की ज़रूरत है, क्योंकि एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी तो डॉलर आएंगे और मुल्क के जो हालात हैं वो बेहतर होंगे। तो अगले कुछ साल तो ज़रा थोड़े डिफ़िकल्ट होंगे, मुश्किल होंगे, लेकिन उसके बाद इंशाल्लाह जो पाकिस्तान का फ्यूचर है वो काफ़ी ब्राइट है, क्योंकि द रिफॉर्म्स आर इनएविटेबल, यानी कि जो रिफॉर्म्स हैं वो पाकिस्तान को करने ही पड़ेंगे, ठीक है। उसके अलावा और दूसरा कोई चारा नहीं, चारा नहीं है, पाकिस्तान को स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स करने पड़ेंगे। उन रिफॉर्म्स के बाद जो है मुल्क के अंदर स्टेबिलिटी आएगी, हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी, एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी, डॉलर आएंगे, तो जैसे डॉलर आएंगे इंशाल्लाह मुल्क के हालात जो हैं वो बेहतर हो जाएंगे। तो अगले तीन चार हो सकता है अगले पाँच साल भी जो हैं मुश्किल हो, लेकिन इंशाल्लाह उसके बाद जो है पाकिस्तान के हालात जो होंगे जो मुझे नज़र आ रहे हैं इंशाल्लाह वो फ्यूचर पाकिस्तान का बहुत अच्छा होगा। उसके बाद अगर हम लोग आते हैं प्रॉफिट और लॉस स्टेटमेंट के ऊपर, जिसको इनकम स्टेटमेंट भी कहते हैं, तो इनकम स्टेटमेंट के अंदर अगर हम लोग इधर मार्च इकतीस दो हज़ार बाईस और मार्च इकतीस दो हज़ार तेईस, यानी कि जो क्वार्टर एंड हुआ है, जो शुरू के तीन महीने एंड हुए हैं साल के, उसके अंदर अगर हम लोग देखते हैं जो टर्न ओवर है वो ट्वेंटी वन मिलियन से थर्टी वन मिलियन हो गया, यानी कि टर्न ओवर भी ज़्यादा हुआ है, और जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो भी वन पॉइंट सिक्स मिलियन से टू पॉइंट नाइन मिलियन के ऊपर जो है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स चला गया, तो ये भी एक अच्छी बात है। जो अर्निंग पर शेयर है वो भी चौदह रुपये से जो है तकरीबन साढ़े चौबीस रुपये हो गई है। तो despite all the economic challenges जो कंपनी है उसने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। तो अगर अभी आप इस कंपनी को बाय करते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, अगले दस पंद्रह बीस सालों के लिए आप इसको बाय करना चाहते हैं, तो अभी बहुत अच्छा टाइम है। कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है, बहुत अच्छी है, बस मुल्क के हालात अच्छे होने की देर है, उसके बाद जो है इंशाल्लाह ये जो कंपनी है ये बहुत अच्छा परफॉर्म करना शुरू हो जाएगी। पास्ट में भी ये कंपनी बहुत अच्छा परफॉर्म करती है और इंशाल्लाह फ्यूचर भी इस कंपनी का बहुत अच्छा है। उसके बाद जो दूसरा शेयर है वो है नेस्ले पाकिस्तान लिमिटेड।
अगर नेस्ले को भी आप देखें तो देखें जब पूरे मुल्क के हालात ख़राब हुए हैं तो ज़ाहिर सी बात है हर कंपनी उससे इफेक्ट हो रही है, नेस्ले भी इफेक्ट हो रही है, लेकिन फिर भी इकोनॉमिक चैलेंजेस के बावजूद जो है वो कंपनी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करती जा रही है। और अगर आप देखें बीच में थोड़े थोड़े से डिप आए हैं, यानी कि जब जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होती है काफ़ी बुरी हो जाती है, तब जो है इसका ये जो शेयर प्राइस है वो काफ़ी बुरी तरह हिट होती है, लेकिन फिर जो है इसकी शेयर प्राइस ऊपर आ जाती है। अगर आप इसके पिछले एक साल की परफॉर्मेंस देखें तो पिछले एक साल में जो शेयर था सबसे सस्ता गया था four thousand seven hundred fifty two rupees और सबसे महंगा गया था six thousand four hundred eighty one rupees, और अभी भी जो है six thousand two hundred fifty rupees के ऊपर ये जो शेयर है ये ट्रेड कर रहा है। तो जो नेस्ले पाकिस्तान है वो वो भी एक ब्लू चिप कंपनी में इसी वजह से कहता हूँ कि जो मुश्किलें आ रही हैं जो कंपनीज़ होती हैं उनको जहन में रखना चाहिए कि वो जिस मुल्क के अंदर ऑपरेट कर रही हैं वहाँ पे इस तरह की मुश्किलें आ सकती हैं। तो ये जो कंपनी है इसकी मैनेजमेंट बहुत जिसे कहते हैं अच्छी तरह परफॉर्म कर रही है कि डिस्पाइट ऑल द चैलेंज, यानी कि इस वक्त पाकिस्तान में इकनॉमिक क्राइसिस इतने सवेयर हुए हैं, लेकिन उसके बावजूद जो कंपनी है वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है। तो ये एक अच्छी कंपनी की निशानी होती है जिसने अपने बुरे वक्त के बारे में सारा सोच के रखा होता है कि अगर हालात ख़राब हो जाएं तो फिर हमने किस तरह परफॉर्म कर रहे हैं और जैसी हमारी परफॉर्मेंस पहली है बिल्कुल वैसी की वैसी जाती रहे। तो ये भी जो है काफ़ी बुरे मुल्क के हालात होने के बावजूद जो कंपनी है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है और उसकी शेयर प्राइस से पता भी चल रहा है। अभी हम लोग आगे जाके इसकी क्वार्टरली स्टेटमेंट भी पढ़ते हैं। तो ये भी कंपनी अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इसको ख़रीदना चाहते हैं अगले दस पंद्रह बीस सालों के लिए, तो ये जो कंपनी है ये बहुत अच्छी बाइंग हो सकती है। अब अगर हम लोग आते हैं इसके डायरेक्टर रिव्यू के अंदर, तो इधर बिज़नेस परफॉर्मेंस के अंदर भी जो कंपनी की सेल्स हैं, अगर हम लोग इधर नीचे चार्ट के ऊपर ही डायरेक्ट आ जाते हैं, जो सेल्स हैं उसके अंदर भी thirty one point three percent की ग्रोथ हुई है। जो प्रॉफिट है वो थर्टी वन परसेंट का ग्रो हुआ है और जो नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ये भी जो है twenty seven point two percent का जो है इसके अंदर ग्रोथ आई है। ज़ाहिर सी बात है ये भी जो है इन्फ्लेशनरी नंबर होंगे, लेकिन इन्फ्लेशन के अलावा भी जो कंपनी इसकी ग्रोथ हुई होगी, यानी कि वॉल्यूम्स के अंदर भी हुई होगी, यानी कि पहले अगर कंपनी दस आइटम बेचती होगी तो इस साल कंपनी ने बारह तेरह आइटम बेच दिए होंगे, ठीक है। तो जो कंपनी है इसके अंदर जो है इन्वेस्ट करने का काफ़ी अच्छा मौका है। अगर इसके बिजनेस परफॉर्मेंस रिव्यू के अंदर भी देखें तो लिखा हुआ है sales of the sales for the three month period ending March thirty first twenty twenty three stand at P K R forty nine point five billion, यानी कि पचास बिलियन की जो है कंपनी ने आ, साल के शुरू के तीन महीनों में सेल की थी, यानी कि इकतीस इशारिया तीन फ़ीसद का जो है वो ग्रोथ आई है कंपनी की सेल्स के अंदर। और उसके बाद जो है कंपनी ने पोर्टफोलियो मिक्स जो है by favourable portfolio mix and price management initiatives, ठीक है, यानी कि कंपनी ने जो है काफ़ी अच्छी तरह अपने जो है जो उसकी मैनेजमेंट है उसने काफ़ी अच्छी तरह जो है कंपनी को स्टीयर किया है, यानी कि डिफ़िकल्ट टाइम के अंदर कंपनी को लेके कैसे आगे जाना है कि जो कंपनी है उसके जो प्रॉफिट हों वो ग्रो हों, तो वो नज़र आ रहा है कि जो कंपनी की मैनेजमेंट है वो काफ़ी कॉम्पिटेंट है, यानी कि जो वो है बहुत अच्छे डिसीजंस ले रही है कि despite all the economic challenges जो कंपनी है वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है।
और अगर फ्यूचर आउटलुक को देखें तो जैसे कोलगेट ने कहा था, यहाँ पे भी वही हो रही है, करेंसी डेप्रिसिएशन हो रही है, ठीक है, जो इन्फ्लेशन है वो काफ़ी ज़्यादा हो रही है, जो फॉरेन रिजर्व हैं वो हमारे कम हो रहे हैं। तो इसके भी फ्यूचर आउटलुक जो है कंपनी की चैलेंजिंग है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है एक जो कंपनी होगी वो एक लेवल तक ही सस्टेन कर सकती है इकोनॉमिक क्राइसिस, यानी कि इकोनॉमिक क्राइसिस इतने बुरे थे तो कंपनी ने एक टाइम तक तो अच्छा परफॉर्म किया है, लेकिन फ्यूचर के अंदर जो है ज़ाहिर सी बात है हर कंपनी जो है थोड़ी बहुत जो है हिट लेती ही लेती है। तो जो फ्यूचर आउटलुक है उसके बारे में जो है जो नेस्ले की मैनेजमेंट है कंसर्नड है, लेकिन जैसे मैंने कहा कि अभी जो है स्टॉक मार्केट के अंदर एंट्री लेने का काफ़ी अच्छा टाइम है, क्योंकि इस वक्त जो है स्टॉक मार्केट काफ़ी लो आई हुई है, जिस तरह के मुल्क के हालात हैं। अभी अगर आप इन कंपनीज़ के अंदर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं दस पंद्रह बीस सालों के लिए, तो इंशाल्लाह दस साल के बाद जो है आपको इसके रिजल्ट्स जो हैं इंशाल्लाह बहुत अच्छे मिलना शुरू हो जाएंगे। तो अभी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है इन शेयर्स के अंदर इन्वेस्ट करने की, जो है सारे के सारे इकोनॉमिक चैलेंजेस के बावजूद जो कंपनी है उसने काफ़ी अच्छा परफॉर्म की है और फ्यूचर के अंदर भी जो है होपफुली इंशाल्लाह ये जो कंपनी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करती रहेगी और अपने शेयर होल्डर्स को जो है मायूस नहीं करेगी, अपने शेयर होल्डर्स को जो है बहुत ज़्यादा प्रॉफिट देगी। इधर भी अगर आके हम नेस्ले पाकिस्तान की स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस को देखें तो जो रेवेन्यू है वो 37 मिलियन से 49 मिलियन के ऊपर चला गया, ठीक है। जो ग्रॉस प्रॉफिट है वो 12 से 16 मिलियन के ऊपर चला गया और जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेशन है वो भी 4.4 मिलियन से 5.6 मिलियन के ऊपर चली गई है। तो ये एक बहुत अच्छी बात है कि जो कंपनी है उसने इस इकोनॉमिक चैलेंजेस के दौरान भी जो है काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, यानी कि अपनी टॉप लाइन भी ग्रोथ की है, ग्रो की है रेवेन्यू, यानी कि और जो अपनी बॉटम लाइन है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है उसको भी ग्रो की है। उसके अलावा तीसरी कंपनी है यूनिलीवर पाकिस्तान लिमिटेड। ये जो कंपनी है, मैं जानता हूँ अभी कमेंट सेक्शन के अंदर बहुत ज़्यादा लोग कहेंगे ये जो कंपनी है काफ़ी महंगी है, काफ़ी एक्सपेंसिव है। तो जी हाँ, इसका जो शेयर है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर सबसे एक्सपेंसिव शेयर जो है ये यूनिलीवर पाकिस्तान फूड लिमिटेड का ही है। लेकिन वो इतना महंगा इसलिए क्योंकि ये भी जो कंपनी है ब्लू चिप है, बहुत अच्छा परफॉर्म करती आई है, थ्रू आउट हिस्ट्री बहुत अच्छा परफॉर्म करती आई है और इंशाल्लाह फ्यूचर के अंदर भी जो है ये कंपनी बहुत अच्छा परफॉर्म करेगी। लेकिन फिर भी अगर आप इसकी पिछले एक साल की प्राइस देखें तो सबसे ज़्यादा प्राइस की गई थी छब्बीस हज़ार गई थी और सबसे सस्ती जो गई थी सोलह हज़ार आठ सौ पचास पे गई थी। तो अभी भी जो है यानी कि सेंटर के अंदर है बीस हज़ार आठ सौ रुपये के ऊपर जो है इस कंपनी का जो शेयर है वो इस वक्त ट्रेड कर रहा है। तो इस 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 कीमत के ऊपर भी अगर आप अभी इस कंपनी का शेयर बाय करते हैं तो इन फ्यूचर यानी कि लॉन्ग टर्म investing के अंदर दस पंद्रह बीस सालों के बाद ये आपको इंशाल्लाह बहुत हैंडसम प्रॉफिट दे जाएगा। इसकी भी अगर हम लोग आके जो है थ्री मंथ पीरियड की जो है क्वार्टरली रिपोर्ट देखते हैं तो यहाँ भी इसके डायरेक्टर रिव्यू के अंदर अगर हम लोग आके देखते हैं तो जो नेट सेल है उसके अंदर sixty two point eight percent का इंक्रीज़ आया है, जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो एटी थ्री परसेंट इंक्रीज़ हो गया है, ठीक है। इधर भी लिखा हुआ है despite the challenging economic environment with inflationary headwinds gross gross margin improved by one ninety three basis point to forty six percent while earning per share E P S grew by eighty three point five six percent versus same period last year through a combination of competitive pricing, better cost absorption and optimization. तो इस सारी की सारी चीज़ को देखें तो यहाँ से आपको पता चलता है कि जो कंपनी की मैनेजमेंट है वो काफ़ी कॉम्पिटेंट है, यानी कि इतने बुरे मुल्क के हालात हैं, सारा कुछ है, लेकिन उसके बावजूद जो कंपनी है वो इतने अच्छे रिजल्ट्स पोस्ट कर रही है, यानी कि डिविडेंड जो है वो दे रही है, ठीक है, जो इसकी सेल्स हैं वो इंक्रीज़ हो रही है, जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो इंक्रीज़ हो रहा है। डिविडेंड तो मेरे ख्याल से इस कंपनी ने इस दफ़ा इतना अच्छा नहीं दिया, लेकिन फिर भी जो कंपनी डिविडेंड इस तरह से नहीं दे रही क्योंकि कंपनी कह रही हो कि यार हमें नहीं पता फ्यूचर जो होगा पाकिस्तान का कैसा होगा, हमें फ्यूचर के अंदर कोई पैसों की ज़रूरत पड़ जाए। तो ये जो कंपनी है एक तरह की डेट फ्री कंपनी, ठीक है, यानी कि ये कंपनी कर्जा नहीं लेती। और जो सी भी कंपनीज़ हैं जो इस वक्त कर्जा ले रही हैं उनकी फाइनेंस कॉस्ट मैंने इससे पिछली वीडियो के अंदर आपको बताया था, शरह सूद शरह सूद ज़्यादा होने की वजह से, इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होने की वजह से जो कंपनीज़ हैं उनकी फाइनेंस कॉस्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। लेकिन ये जो यूनिलीवर है ये एक तरह की डेट फ्री कंपनी है, यानी कि ये अपना बिजनेस करती है और अपने बिजनेस से जो ये कंपनी पैसे कमाती है उसी को वापस री इन्वेस्ट करती है। तो ये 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 बहुत एक स्ट्रॉन्ग कंपनी की निशानी होती है जो कंपनी डेट फ्री होती है, यानी कि उसका अपना ही जो बिजनेस है वो सेल्फ सेल्फ सफिशेंट होता है, यानी कि वो खुद ही इतने पैसे कमाती है कि उसको जो है डेट लेने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। अगर हम लोग इधर आते भी हैं इसके फाइनेंशियल पोजीशन के अंदर अगर हम लोग आते हैं, ठीक है, तो इसकी जितनी भी लाइबिलिटीज़ हैं उसके अंदर जो लॉन्ग टर्म बोरोइंग है वो है five five hundred eighty two thousand, ठीक है, almost five hundred eighty three thousand, ठीक है। और अगर इसकी करंट लाइबिलिटीज़ के अंदर जाते हैं तो जो current portion of long term borrowing वो सिर्फ थर्टी वन थाउजेंड है। तो ये जो कंपनी है इसको अगर हम लोग आके देखते हैं इसका जो प्रॉफिट है, इसका जो क्वार्टर का प्रॉफिट है वो इसकी लाइबिलिटी से ज़्यादा है, ठीक है। तो साल के अंदर तो ये कंपनी बहुत ज़्यादा कमाती होगी, यानी कि जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो थ्री पॉइंट थ्री मिलियन है, ठीक है। और जो आपके ऊपर लाइबिलिटीज़ हैं लॉन्ग टर्म बोरोइंग की वो सिर्फ five hundred eighty three thousand है, ठीक है, यानी कि आप तीस लाख रुपए कमा रहे हैं और छः लाख रुपए आपके ऊपर कर्जा है। तो यानी कि कंपनी की जो सिर्फ तीन महीने की परफॉर्मेंस है वो इसकी टोटल डेट से जो है ज़्यादा है। तो ये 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 एक बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनी की जो होती है निशानी होती है। जो अब इसका शेयर इतना महंगा है वो बिला वजह नहीं है। ये जो कंपनी है थ्रू आउट हिस्ट्री बहुत अच्छा परफॉर्म करती आई है और अभी जो इकोनॉमिक क्राइसिस है इस इकोनॉमिक क्राइसिस के अंदर भी कंपनी इतना अच्छा परफॉर्म कर रही है, तो ये एक बहुत अच्छी कंपनी की निशानी होती है। क्योंकि जैसे मैंने बताया अच्छे टाइम के अंदर तो हर कंपनी अच्छा परफॉर्म करती है, लेकिन जो असल में अच्छी कंपनी होती है उसका तब पता चलता है कि जब बुरा वक्त हो और वो अच्छा परफॉर्म कर रही हो। तो ये जो कंपनी है बुरे वक्त के बावजूद जो है अच्छा परफॉर्म करती आ रही है, ठीक है। फ्यूचर आउटलुक जो है अगर आप इसको वो करके पढ़ना चाहते हैं, वीडियो पॉज करके पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं। इसके अंदर भी ये लिखा हुआ है कि जो आईएमएफ है वो पैसे नहीं दे रहा, जो हमारे फॉरेन रिजर्व हैं वो कम होते जा रहे हैं, जो एलसीज हैं वो बंद हो रही हैं, करेंसी डी वैल्यू हो रही है, ठीक है। तो ये जो फ्यूचर आउटलुक है सबने जो है तकरीबन एक जैसी दी हुई है, क्योंकि सबको पता है कि भाई जो मुल्क है वो किस डायरेक्शन की तरफ जा रहा है। तो अगेन मैं कहूँगा कि जो पाकिस्तान के हालात हैं वो अगले तीन चार पाँच साल जो हैं डिफ़िकल्ट हैं। इंशाल्लाह एक दफ़ा जो है स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स आ जाए, एक दफ़ा पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ जाए, इलेक्शन होते हैं या इलेक्शन के बगैर ही किसी तरह पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ जाए, तो जो पाकिस्तान के फ्यूचर है वो इंशाल्लाह बहुत अच्छा है। अभी पाकिस्तान को जिस चीज़ की ज़रूरत है वो रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, ठीक है। स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स इंशाल्लाह पाकिस्तान के अंदर हो जाते हैं तो उसके बाद जो है जो बिज़नेस बिज़नेस फ्रेंडली इन्वायरमेंट जब इंशाल्लाह पाकिस्तान के अंदर क्रिएट हो जाएगी, यानी कि बिजनेसेस जो हैं जो एक्सपोर्ट कर रहे हैं बिजनेसेस जो उनको ज़्यादा इंसेंटिव दिए जाएंगे, यानी कि एक्सपोर्ट के ऊपर ज़्यादा तवज्जो दी जाएगी, लोकलाइजेशन को प्रेफर किया जाएगा, यानी कि बजाय कि हम चीज़ों को इंपोर्ट करें, रॉ मटेरियल को इंपोर्ट करें, हम पाकिस्तान के अंदर ये रॉ मटेरियल को प्रोड्यूस करें और उसी से चीज़ें बना के जो है पाकिस्तान के अंदर भी कंज्यूम करें और उसको जो है एक्सपोर्ट भी करें। तो इंशाल्लाह एक दफ़ा जब स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स हो जाएंगे पाकिस्तान के अंदर तो पाकिस्तान का जो फ्यूचर होगा वो इंशाल्लाह बहुत अच्छा होगा। जितनी भी अगर आप देख लें जो गरीब ममालिक होते हैं वो रिफॉर्म्स करते हैं, जो नाइजीरिया है वो एक अफ्रीकन मुल्क है, लेकिन उसके जो रिज़र्व हैं वो भी हमसे ज़्यादा हैं क्योंकि उन्होंने जो है मेहनत की है। तो पाकिस्तान के पास जो है रिफॉर्म्स के अलावा दूसरा कोई ऑप्शन ही नहीं रहा, यानी कि हम तो काफ़ी अरसे से कर्ज़ा ले लेके मुल्क को चला रहे थे, लेकिन जैसे मिफ्ताह इस्माइल भी कहते हैं कि जो कोई भी दोस्त ममालिक है वो भी अब पाकिस्तान को कर्ज़ा देने में जो है रिलक्टेंट है, यानी कि वो कर्ज़ा नहीं देना चाह रहे। तो अब पाकिस्तान को जो है सेल्फ सफिशेंट ही होना पड़ेगा और उसके अलावा कोई चारा नहीं है। जैसे ही हम लोकेशन पे बैठे हुए हैं साथ बिल्कुल हमारे इंडिया, तो पाकिस्तान को जो है इकोनॉमिकली मजबूत होने के अलावा दूसरा कोई चारा ही नहीं है और ये इंशाल्लाह पाकिस्तान होगा। एक दफ़ा स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स आ जाते हैं, अगले तीन चार साल जो है मुश्किल होंगे, लेकिन इंशाल्लाह उसके बाद जो पाकिस्तान का फ्यूचर होगा वो बहुत ब्राइट होगा। तो गाइस ये वो तीन स्टॉक्स हैं जो मेरे लिहाज से इस वक्त बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। ठीक है, और अगर आप अब इनको बाइंग कर लेते हैं इस टाइम के अंदर भी तो इंशाल्लाह अगले दस पंद्रह बीस सालों के अंदर ये जो स्टॉक्स होंगे ये आपको बहुत अच्छा आर ओ आई दिए जाएंगे। तो गाइस वीडियो आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और अगर आपने वीडियो अभी तक लाइक नहीं की तो जाने से पहले प्लीज़ वीडियो को लाजमी लाइक कर दीजिएगा।